स्वागत है आपका खुशियों के त्यौहार में। यहाँ हम त्यौहार की तैयारी से पूजा की थाली तक का सफ़र पूरा करेंगे। आज की वीडियो में जानिए 29 अक्टूबर 2024 धनतेरस के दिन क्या खरीदे और किस टाइम पर खरीदे। इस दिन भगवान धन्वंतरी, देवी लक्ष्मी और धनदेव कुबेर की आराधना का त्योहार पूरे देश में हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। धनतेरस के दिन इन चीज़ों को खरीदना बेहद शुभ माना जाता है। पहला है सोना। धनतेरस पर सोना खरीदना फलदायक माना जाता है। इससे घर में सुख समृद्धि में वृद्धि होती है। दूसरा है झाड़ू। माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदना चाहिए। इस दिन झाड़ू खरीदना बेहद शुभ माना जाता है। चांदी या चांदी से बने आभूषण धनतेरस पर खरीदना अति शुभ होता है। अगर आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी चल रही है तो आप धनतेरस पर वाहन भी खरीद सकते हैं। धनतेरस पर वाहन खरीदना शुभ रहेगा। धनतेरस पर जमीन या जमीन से जुड़े सौदे करना भी सुख समृद्धि में वृद्धि करता है। वहीं अगर आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं है तो आप धनतेरस पर साबुत धनिया खरीद सकते हैं। इससे आर्थिक स्थिति को बेहतर बनाने में मदद मिलेगी। अपने घर का सुख सौभाग्य बढ़ाना चाहते हैं तो धनतेरस पर कुबेर यंत्र खरीद सकते हैं। पान के पत्ते माँ लक्ष्मी को विशेष रूप से प्रिय होते हैं, इसलिए इस दिन ये ज़रूर खरीदें। इस दिन लक्ष्मी गणेश की प्रतिमा, लक्ष्मी जी के चरण, श्री यंत्र, कमलगट्टा, कौड़ी, केसर इत्र ज़रूर खरीदें। इस दिन खील बताशे ज़रूर खरीदें। जिस तरह माता लक्ष्मी और भगवान धन्वंतरी समुद्र से निकले हैं, नमक भी समुद्र से ही निकाला जाता है। इस वजह से धनतेरस पर नमक खरीदना अति शुभ माना जाता है। धनतेरस पर खरीदारी करने का शुभ Muhurat इस प्रकार है। धनतेरस पर खरीदारी करने का सबसे शुभ Muhurat अभिजीत Muhurat है, जो रहेगा सुबह ग्यारह बजकर चालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक। चौघड़िया के अनुसार अमृत काल में चांदी, पीतल, सोना और प्रॉपर्टी की डील करना शुभ माना जाता है। चर काल में वाहन, हीरा, इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदना शुभ माना जाता है। चर Muhurat है नौ बजकर बाईस मिनट सुबह से दस बजकर छियालीस मिनट सुबह तक। लाभ काल में तांबे के बर्तन, सोना और इलेक्ट्रॉनिक सामान खरीदना शुभ माना जाता है। लाभ Muhurat रहेगा दस बजकर छियालीस मिनट सुबह से बारह बजकर दस मिनट दोपहर तक। अमृत काल में सोना और चांदी खरीदने का सबसे शुभ समय होता है। अमृत Muhurat रहेगा बारह बजकर दस मिनट दोपहर से एक बजकर चौंतीस मिनट दोपहर तक। शुभ लगन में चांदी, पीतल, सोना और प्रॉपर्टी की डील करना शुभ माना जाता है। धनतेरस के दिन त्रिपुष्कर योग बन रहा है। इस योग में खरीदारी करना बहुत शुभ रहेगा।
दूसरा, खरीदारी का Muhurat. Dhanteras के दिन अभिजीत Muhurat बन रहा है और इस योग में खरीदारी करने से शुभ फल की प्राप्ति होगी। लाभ Muhurat रहेगा सात बजकर बाईस मिनट से आठ बजकर अंठावन मिनट तक। शुभ Muhurat रहेगा दस बजकर चौंतीस मिनट से बारह बजकर दस मिनट तक। चर Muhurat फिर लगेगा तीस अक्टूबर की सुबह एक बजकर छियालीस मिनट से तीन बजकर बाईस मिनट तक। आइए जाने कौन से Muhurat में हमें खरीदारी नहीं करनी है। पहला है राहु काल, जो शुरू होगा दो बजकर अंठावन मिनट दोपहर से चार बजकर बाईस मिनट तक। दूसरा है रोग Muhurat, जो है चार बजकर बाईस मिनट से पाँच बजकर छियालीस मिनट तक। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट ज़रूर करें। अन्य रोचक जानकारियों के लिए हमारे साथ जुड़े रहें। यहाँ तक बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। जय माता दी।